नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel पर। और दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर दोस्तों आप एलिमेंटर यूज़ करते हैं और एलिमेंटर में दोस्तों आपको लोडिंग की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं कि हमारा जो पेज है, जिस पेज को हम एडिट करने चाहते हैं एलिमेंटर में, उस पेज को आपको कैसे ठीक करना है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि लोडिंग का इश्यूज आ रहा है। आप अगर एलिमेंटर को ओपन करते होंगे तो दोस्तों आपको भी इस तरह का इशू यहाँ पे आता होगा। तो इस वीडियो में दोस्तों फाइनली हम इस प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स करेंगे, यानी कि जो ये प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम को हम यहाँ पे ठीक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप टू टाइप से ठीक कर सकते हैं। टू टाइप्स का मतलब या तो दोस्तों आपको प्लगइन में जाके करना पड़ता है और या तो दोस्तों आपको फाइल में जाके ठीक करना होता है। फाइल में जाके यानी कि आपको सर्वर में जाना पड़ेगा, सर्वर में जाके आपको फाइल में जाना पड़ेगा, वहाँ पे कुछ फाइल्स वगैरह होता है, कुछ कोडिंग वगैरह होता है, वो आपको वहाँ पे चेंज करना होता है। तो यहाँ पे हम दोस्तों आज आपको सिंपल बताएंगे, आपको कहीं सर्वर में कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस एक प्लगइन को यहाँ पे डीएक्टिवेट करना होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी यहाँ पे दोस्तों लोडिंग का इश्यूज है, ठीक है, ये अभी लोडिंग ही हो रहा है। लेकिन दोस्तों अगर मैं उस प्लगइन को यहाँ पे डिलीट कर दूंगा या डीएक्टिवेट कर दूंगा तो हमारा यहाँ पे जो इश्यूज है ये सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी अगर क्या होता है कि आपका पेज ओपन होता है, यहाँ पे ये गोल गोल घूमता है, ठीक है, राउंड होता है और हमारा पेज क्या है हम यहाँ पे एडिट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे एक बात कहने चाहूँगा, अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने डैशबोर्ड में आना है, आपको लॉगिन करना है क्या, वर्डप्रेस। वर्डप्रेस लॉगिन करने के बाद आपको आना है प्लगइन्स में, ठीक है, इंस्टॉल प्लगइन, जो आपने जितने भी प्लगइन इंस्टॉल किया हुआ है उस प्लगइन को हम पहले देखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि सिंपल से आपको एक एलिमेंटर प्लगइन को आपको डीएक्टिवेट करना होता है। आप जब एलिमेंटर को इंस्टॉल करते हैं, एक्टिवेट करते हैं, तो उसके साथ आप यहाँ पे एक दो प्लगइन को और इंस्टॉल कर देते हैं, जो कि उस प्लगइन से हमें ये प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करना होता है। तो आपको सिंपल सा एसेंशियल एडॉन्स फॉर एलिमेंटर, इस प्लगइन को आपको यहाँ पे डिलीट करना होता है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे डीएक्टिवेट प्लगइन को करना है। डीएक्टिवेट करने के बाद दोस्तों हम इस प्लगइन को यहाँ पे पूरा डिलीट ही कर देते हैं, क्योंकि इस प्लगइन से दोस्तों हम कुछ भी काम नहीं करते हैं। बिना इस प्लगइन से भी हम यहाँ पे एलिमेंटर में पूरा डिजाइन कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं कि इस प्लगइन को हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। मैं इसे यहाँ से डिलीट ही कर देता हूँ। अब डिलीट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखना जो ये प्रॉब्लम है, मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो ये प्रॉब्लम यहाँ पे ठीक हो जाएगी। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों आप देखना ये पेज मेरा बिना लोडिंग के ही यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
तो आपको भी दोस्तों ऐसे ही करके यहाँ पे करना है। हमें बस एक प्लगइन को यहाँ पे डिलीट करना होता है। आप चाहे तो सर्वर में भी जाके यहाँ पे इस प्लगइन को जो कोडिंग होती है उस कोडिंग को वहाँ पे हटा सकते हैं, फिर भी जाके आपको सही हो जाता है। लेकिन दोस्तों हमें सर्वर में फाइल में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे सिंपली आप इस प्लगइन को डीएक्टिवेट करके इसे ठीक कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पेज मेरा, जिस पेज को मैं यहाँ पे एडिट करना चाहता था वो पेज मेरा यहाँ पे ओपन हो गया है। तो सिंपली दोस्तों आपको भी ऐसा ही करना है। अगर आपके ने ये प्लगइन आपको यहाँ पे आपने इंस्टॉल किया हुआ है, एक्टिवेट किया हुआ, तो इस प्लगइन को आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, बिना उस प्लगइन के भी दोस्तों हम यहाँ पे अपने पेज को डिज़ाइन कर सकते हैं, बहुत अच्छे से हम डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों I hope you कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करके आपका जो लोडिंग का इश्यू है ये कैसे करके आपको यहाँ पे फिक्स करना है। तो दोस्तों मैं आपसे एक बार फिर से कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।